तो ये कार है Audi A six और आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इसके एयर सस्पेंशन के बारे में। तो बेसिकली इस कार में जो प्रॉब्लम है वो है इसमें एयर सस्पेंशन प्रॉपरली इसका वर्क नहीं कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी जो आगे से एयर सस्पेंशन की हाइट है ये देखिए, बिल्कुल भी एक तरीके से कार जो है वो रेज नहीं हो रही है, चाहे आप कार को स्टार्ट कर लीजिए या कैसे भी कर लीजिए। और कभी कभी होता क्या है कि कार लेफ्ट साइड से बिल्कुल लोअर कंडीशन पे रहती है, लेकिन राइट साइड से ऊपर की साइड उठ जाती है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम है। तो अभी मैं एक बार आपको इसकी जो हाइट वगैरह है वो प्रॉपर चेक करा देता हूँ। थोड़ा सा ग्राउंड क्लियरेंस क्या है इस समय इसका, तो एक बार आपको हम स्केल से चेक कराएंगे। तो ये यहाँ पर हमने एक स्टील वाला स्केल लिया हुआ है, तो ये आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पर ये तीन साढ़े तीन इंच का इसमें लगभग अभी गैप है, जो कि सीधे ग्राउंड क्लियरेंस है जो इसका। ओके, और अभी हम इसका जो राइट साइड का ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी चेक करके आपको दिखाएंगे। तो ये जो मॉडल है ये है Audi A six four G model, यानी कि एक और ए सिक्स आती है जो कि ऑल रोड होती है, उसमें भी एयर सस्पेंशन आता है, लेकिन ये फोर जी वाला मॉडल है। ये देखिए इस साइड भी जो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है वो तीन साढ़े तीन इंची है। ओके, और यहाँ पर आप फ्रंट टायर का जो गैप है वो भी देख सकते हैं, तो बिल्कुल भी गैप नहीं है यहाँ पर, स्केल भी नहीं जा पा रहा है, इतना भी गैप नहीं है इसके राइट साइड में और ना ही इसके लेफ्ट साइड में। तो ये जो प्रॉब्लम है बेसिकली जब भी आती है जब कार में कोई एयर सस्पेंशन का पार्ट ख़राब होता है, या तो जैसे कि एयर का सस्पेंशन का शॉकर होता है या रियर शॉक बलून होता है, यानी कि जो पीछे की साइड जो शॉक एब्जॉर्बर होते हैं, बेसिकली इसमें एक एयर बलून होता है जिसके अंदर एयर स्टोर्ड होती है, अगर वो पार्ट लीकेज होता है तो भी इस तरीके की प्रॉब्लम आती है। तो ये देखिए इसके रियर साइड में भी बिल्कुल भी गैप नहीं है। तो एक बार हम आपको कार को स्टार्ट करके चेक कराते हैं किस तरीके से क्या क्या प्रॉब्लम आती है इस कार के अंदर। तो करते हैं इस कार को स्टार्ट। हाँ, तो अभी एक बार हम आपको कार को स्टार्ट करके चेक कराएंगे। तो ये है इस कार की की, तो म्यूजिक ऑफ। तो अभी कार को स्टार्ट कर लिया है, की को रखते हैं साइड में, select car, air suspension trailer off, इसको ऑफ रहने देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रेज और लोअर का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा अभी प्रेजेंट में, बिल्कुल ब्लैंक पड़ा हुआ है। तो ब्लैंक बेसिकली किस लिए है ये भी अभी हम आपको चेक करके दिखाएंगे। तो अभी हमने कार को स्टार्ट किया हुआ है और एक बार देखते हैं एयर सस्पेंशन कैसे क्या वर्क कर रहा है इसका। तो यहाँ आगे की साइड से आप देख सकते हैं कार तो है वो धीरे धीरे ऊपर की साइड जा रही है। ओके, ऊपर की तरफ रेज हो रही है। और जो लेफ्ट साइड है वो भी चेक करेंगे, तो यहाँ लेफ्ट साइड से भी चेक करते हैं। तो लेफ्ट साइड से भी ये देखिए अभी लोअर पोजीशन पे है। ये आप इसका ग्राउंड क्लियरेंस देख सकते हैं।
तो इसको अभी दस मिनट तक स्टार्ट रहने देते हैं, उसके बाद चेक करेंगे इसमें किस तरीके से क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है कार के अंदर, और जो मेन पार्ट है उन पार्टों को रिप्लेस करेंगे। तो फाइनली अभी फ्रेंड्स इस कार को स्टार्ट किए हुए लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और यहाँ फ्रंट सस्पेंशन की जो हाइट है ये आप यहाँ से देख सकते हैं, यानी कि राइट साइड से। तो अभी मैंने आपको राइट साइड में दिखाया है किस तरीके से कार जो है वो रेज हो चुकी है, और अभी मैं आपको लेफ्ट साइड से दिखाने वाला हूँ और एक बार मैं आपको कार के सामने से भी दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ राइट साइड से जो कार है वो ऊपर की साइड उठी हुई है और लेफ्ट साइड से कार जो है बिल्कुल डाउन पोजीशन पे है। तो इस साइड से रेज हो रही है लेकिन इस साइड से लोअर कंडीशन पे ही है। तो अभी चेक करेंगे किस तरीके से क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार लेफ्ट साइड भी दिखा देता हूँ। तो ये देखिए काफ़ी कम हाइट है अभी यहाँ पर, ग्राउंड क्लियरेंस आप यहाँ इस जगह से चेक कर सकते हैं। तो ये थी इसकी लेफ्ट साइड की पोजीशन, स्केल कहाँ है बेटा, और ये थी इसकी राइट साइड की पोजीशन। तो ये है रियर राइट। तो ये देखिए कम्प्लीटली जो टायर की जो हाइट है प्रॉपर एक तरीके से सस्पेंशन जो है राइट साइड से परफेक्ट वर्क कर रहा है, आगे से और पीछे से। लेकिन जो प्रॉब्लम है मेनली वो है इसके लेफ्ट साइड में। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें जो भी पार्ट होते हैं वो चेक करेंगे। तो उस पार्ट को चेक करने के लिए बेसिकली हमें जो कुछ सिंपल से पार्ट होते हैं, यानी कि पीछे की साइड यहाँ पर एक एयर सस्पेंशन का बलून होता है जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बनाया हुआ है। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फ्रंट साइड में जो सॉकर होते हैं, यानी कि जो शॉक एब्जॉर्बर होता है, जो कि एयर सस्पेंशन शॉक एब्जॉर्बर होता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ किस टाइप का होता है, कैसा सॉकर होता है और उसको हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो फ्रंट सस्पेंशन का जो शॉक एब्जॉर्बर होता है वो होता है इस बॉक्स के अंदर, और उसकी जो डिज़ाइन होती है बेसिकली आप ये एक पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं इस जगह पर। और इसको एक बार आपको हम ओपन करके भी दिखा देते हैं नया शॉक एब्जॉर्बर किस तरीके से वर्क करता है, इसके ऊपर क्या क्या सेंसर आते हैं, किस तरीके से कहाँ से एयर फिलिंग होती है और किस जगह से ये लीकेज होता है। इसका वो खोलिए बॉक्स। अभी हम इसका जो शॉक एब्जॉर्बर है वो आपको एक बार बॉक्स से बाहर निकाल के चेक कराते हैं किस तरीके से नया शॉक एब्जॉर्बर होता है और इसमें क्या प्रॉब्लम आती है और कम्प्लीटली ये किस तरीके से चेंज होता है। तो वीडियो में थोड़ी सी आपको विंड नॉइज़ देखने को मिलेगी क्योंकि पीछे बैक साइड में कूलर हमने ऑन किया हुआ है गर्मी की वजह से। तो ये होता है इसका शॉक एब्जॉर्बर। और इसमें जो मेनली प्रॉब्लम आती है तो दो तरीके से शॉक एब्जॉर्बर ख़राब होता है। जब आपकी कार एक तरीके से लिमिट से ज़्यादा जंप लेने लगती है तो इसका जो मेन पंप है, यानी कि इस जगह पर जो उसमें हाइड्रोलिक सिस्टम है वो लीकेज होने की वजह से इसका जो ऑयल है वो लीकेज हो जाता है और कार में जंप जो है एक तरीके से लिमिट से ज़्यादा हो जाती है। और जो एयर की प्रॉब्लम आती है वो आती है इस पिस्टन की वजह से। इस पिस्टन के अंदर कुछ एयर बलून होते हैं और ये एयर का ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ये बलून दिया हुआ है, इसके अंदर जब पंचर हो जाता है तो एयर जो है वो लीकेज हो जाती है। और ये है इसका हाइट लेवल सेंसर जो कि इस तरीके से यहाँ सेंसर के ऊपर लगाया गया है और ये दोनों चीज़ों का काम करता है, यानी कि इसके अंदर जो प्रेशर है उस प्रेशर को मेजरमेंट करने का काम करता है, साथ ही साथ इसकी जो हाइट है उसको भी कैलकुलेट करने का काम करता है। तो ये आप देख सकते हैं किस कंपनी का किस ब्रांड का ये शॉकर है। और उसको खोलने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं खोलना, ये ऊपर के चार बोल्ट के आप देख सकते हैं स्टेट दिए हुए हैं। ये स्टेट आपको एक माउंट होता है, उस माउंट को ब्रैकेट करना होता है। और सामने की साइड आपको एक छोटी सी स्टेप यहाँ पर पिन दिखेगी, इस पिन को आपको स्पेंडल में यानी कि जो गाड़ी का नकल होता है उस नकल के अंदर फंसाना होता है। कोई टेक्नीशियन उसको नकल भी बोलता है, लेकिन टेक्निकल लैंग्वेज में हम उसे स्पेंडल बोलते हैं। तो ये आपको स्पेंडल में फंसाना होता है और इस जगह पर आपको एयर का जो पाइप है वो लगाना होता है। लेकिन ये सिस्टम आपको जब भी चेंज करना है जब आप कंफर्म कर लें इस चीज़ को, अगर शॉक एब्जॉर्बर ख़राब है तो। अगर सही है तो उसके लिए आपको कुछ स्टेप चेक करने होते हैं। एयर को भरना होता है राइट साइड में या जिस साइड का आप शॉकर चेक कर रहे हैं। एयर को भरने के बाद आप कार को एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए बंद करके, तो जिस साइड से वो डाउन होती है कार उस चीज़ का एक एक करके आप स्टेप चेक कर सकते हैं, किस तरीके से आप बंद करके या एयर डाल करके या उसको आप पानी के झाग लगा करके जिस तरीके से आप एसी की लीकेज चेक करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड से जो कार है वो अभी भी डाउन है। ओके, और जो रियर बलून वगैरह है वो चेंज करने का ऑलरेडी हमने एक वीडियो बनाया हुआ है। तो अभी हम पीछे बैक साइड में आएंगे। पीछे बैक साइड में यहाँ पर आपको इस तरीके का ये कवर देखने को मिलेगा। इस कवर को आपको सबसे पहले यहाँ से ऊपर करना है, ये पार्ट है तो यहाँ पर आपको ये कवर हटाना होता है। इस कवर को आपको हटा करके इस जगह आप देख सकते हैं जो कि है वाल्वे ब्लॉक, और इसके ऊपर भी हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है Audi Q seven के लिए, यानी कि जिस कार में हमने चेंज किया था Audi Q seven में, उसका वीडियो का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आई बटन पे मिल जाएगा। और अभी हम इसको चेंज करेंगे या नहीं करेंगे वो सारी चीज़ अभी डिटेल में चेक करेंगे गाड़ी को स्कैन करने के बाद। तो अभी लगाते हैं इसमें स्कैन टूल और चेक करते हैं किस तरीके से क्या प्रॉब्लम है, किस पार्ट की प्रॉब्लम है। कार है वो अभी भी स्टार्ट है, तो राइट साइड की जो हाइट है आपको मैं दोबारा से शो कर रहा हूँ। और कार को हमने स्कैन किया हुआ तो स्कैन में आप देख सकते हैं लेवल कंट्रोल सिस्टम का जो फॉल्ट है वो यहाँ पर शो कर रहा है। और जो फॉल्ट डिटेल्स है वो आप इस तरीके से यहाँ से चेक कर सकते हैं। फंक्शन डीएक्टिवेशन, एक्टिवेशन वगैरह जो भी फॉल्ट कोड है वो सभी कुछ यहाँ पर आ रहे हैं। ओके, ये फॉग फॉग लाइट वगैरह इसकी कुछ फेलियर है, एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम में भी कुछ फॉल्ट कोड है जो कि एयर सस्पेंशन की वजह से है। तो ये सारे फॉल्ट कोड वगैरह हैं जो कि इस तरीके से अभी यहाँ पर शो कर रहे हैं। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको करते हैं साइड में। तो बेसिकली जो लेवल कंट्रोल सिस्टम होता है इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें चेक करनी होती है, जैसे कि एयर सस्पेंशन का कंप्रेसर होता है, शॉक एब्जॉर्बर होते हैं, एयर सस्पेंशन के पाइप होते हैं, उनकी जो वायरिंग होती है, कुछ एयर सस्पेंशन के फ्यूज होते हैं, रिले होती है। क्योंकि एयर सस्पेंशन यानी कि लेवल कंट्रोल सिस्टम एक तरीके से पूरा सिस्टम हो गया। उसके साथ साथ ये पीछे लगा हुआ है वाल्व ब्लॉक। तो मोस्टली जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है ए सिक्स के अंदर, सबसे ज़्यादा एक तरीके से अगर मैं कहूँ तो वो आती है वाल्व ब्लॉक के अंदर। और पीछे की रियर सस्पेंशन के बलून होते हैं जो कि यहाँ पीछे की साइड में फिटिंग किए जाते हैं, वो सबसे ज़्यादा लीकेज होते हैं। तो आगे के जो शॉक एब्जॉर्बर हैं वो बहुत ही कम लिमिट के हिसाब से लीकेज होते हैं। सबसे ज़्यादा मेनली जो प्रॉब्लम आती है वो आती है पीछे की साइड से। तो पीछे के जो बलून है वो भी बिल्कुल हम इसके चेक करेंगे कहीं कोई लीकेज वगैरह तो नहीं है, और उसके बाद हम चेक करेंगे इसमें जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को दूर करेंगे।
फाइनली फ्रेंड्स अभी हमने इसके जो पाइप थे, यानी कि बेसिकली जो पाइप जाते हैं एयर सस्पेंशन के, वो पूरे पाइप हमने इसके अच्छे तरीके से चेक कर लिए। ये देखिए अभी राइट साइड की हमने एयर वगैरह सब कुछ निकाली हुई है, तो प्रॉपरली चेक हो चुका है। यानी कि जितने भी ये पाइप हैं, एक एक पाइप हमने खोल करके चेक कर लिया है, सभी पाइप में कहीं से कोई लीकेज नहीं है, बिल्कुल ऑल ओके चल रहे हैं पाइप, पाइपों में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ना ही राइट साइड की कोई बलून में, ना ही लेफ्ट साइड के बलून में। एक बार हम आपको और लाइव टेस्ट करके दिखाते हैं कि कैसे हमने उसको चेक किया था। यानी कि चारों साइड हमने हवा हवा भर दी थी और कार को लगभग हमने एक घंटे के लिए स्टार्ट करके छोड़ा हुआ था, तो कार लेफ्ट साइड और राइट साइड से दोनों साइड से बराबर की तरह उठा के हमने रखी हुई थी। तो एक बार दोबारा से हम इसको करके चेक कराते हैं आपको। पकड़ गाड़ी स्टार्ट करो। तो यहाँ पर अभी हम कार को स्टार्ट कर रहे हैं। तो कार हमने स्टार्ट की, अभी हमने यहाँ पर पाइप खोले हुए हैं और ये कुछ पाइप हमने यहाँ पर लूज भी किए हुए हैं। तो इस जगह पर हम चेक करेंगे कौन कौन से पाइप में पहले फर्स्ट एयर आती है। तो ये देखिए रियर राइट में एयर आ गई है, तो इस पाइप को लगा देते हैं। अब ये देखिए रियर राइट से कार जो है वो अप होगी। फिर सेकंड जिस पाइप में एयर आएगी हम वो पाइप लगाएंगे। लग गया आएगी तो तो ये देखिए अभी हमने एक नोजल जो है इसका बंद किया हुआ है, यानी कि राइट लेफ्ट साइड का। और अभी हम आपको कार की जो हाइट है वो चेक कराते हैं। हट रहे हैं आगे से, कितनी कितनी उठी है। तो ये देखिए लेफ्ट साइड राइट साइड से अभी इधर गया हो। तो ये था राइट साइड का मेजरमेंट, और अभी एक बार लेफ्ट साइड का मेजरमेंट चेक करते हैं। तो यहाँ का अभी भी कम है, लेकिन उठा हुआ है ना थोड़ा सा।
एक इंच, एक इंच आधा।
तो अभी थोड़ी देर गाड़ी को स्टार्ट रहने देते हैं लगभग आधे घंटे के लिए, और फिर चेक करेंगे कहाँ से क्या लीकेज है। पकड़ो।
अभी हमने एक एक पाइप हटा करके और अच्छे तरीके से इसको बंद करके प्रॉपर तरीके से इसको चेक कर लिया है, यानी कि कौन सा वाला इसमें बलून ख़राब है या कौन सा पाइप ख़राब है, वो सारी चीज़ें हमने चेक कर ली। तो राइट साइड के दोनों शॉक अब्जॉर्बर ठीक हैं, बलून भी ठीक है, ऐसे ही लेफ्ट साइड का जो शॉक अब्जॉर्बर है वो भी ठीक है और बलून भी बिल्कुल ओके है। तो अभी कार को बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो कार को हमने कर दिया है ऑफ और अभी हम खोलेंगे। जो मेनली जो प्रॉब्लम आ रही है वो आ रही है इसके इस पार्ट में, यानी कि ये है इसका वाल्व ब्लॉक। और अभी हम इस पार्ट को बाहर निकालेंगे क्योंकि ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ओवर हीट हो चुका है और ओवर हीट होने की वजह से होता क्या है, इसके अंदर वाल्व होते हैं जो कि लीकेज हो जाता है, प्रेशर को लीक कर देते हैं और उसकी वजह से ये कार जो होती है, एयर जो होती है वो एक तरीके से अगर मैं कहूँ तो लेफ्ट साइड में ट्रांसफ़र नहीं हो रही है, ओनली राइट साइड में ही एयर आ रही है। इस वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा है। ये इसको बेसिकली वाल्व ब्लॉक बोला जाता है। तो इस पार्ट को हम रिप्लेस करेंगे और किस तरीके से इसे रिप्लेस करेंगे, क्या डी टी सी वगैरह हम इसमें क्लियर करेंगे, क्या कोडिंग करेंगे, क्या चीज़ नहीं करेंगे, वो सारी चीज़ें हम आपको दिखाएंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, सभी पाइपों को खोल करके इस वाल्व ब्लॉक को बाहर निकालते हैं अलग। खोल चेक कर लिया अच्छे तरीके से, इसके चारों शॉक अब्जॉर्बर बिल्कुल ओके हैं। एक एक पाइप वगैरह हमने किस तरीके से चेक किए थे वो यहाँ पर हमने आपको ये डेमो नट एक इस तरीके का लगा करके हमने इसको चेक किया है पूरी तरीके से। तो ये पार्ट बिल्कुल ख़राब है और अभी हम इसमें चेंज करेंगे ये न्यू पार्ट। तो ये है इसका नया पार्ट जो कि हम इस पार्ट को रिप्लेस करने वाले हैं। तो बेसिकली इसको बोलते हैं वाल्व ब्लॉक, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। तो सबसे पहले अभी हमें ये पाइप हटा देने हैं क्योंकि नए वाल्व ब्लॉक में इस तरीके के पाइप लग के आते हैं, यानी कि नट लग के आते हैं। तो इन पाइप को हटा देते हैं। और ये साइड यहाँ पर मेंशन किया हुआ है इसका पार्ट नंबर वगैरह, तो आप देख सकते हैं ये है Audi जर्मनी, ये इसका पार्ट नंबर वगैरह यहाँ पर मेंशन किया, डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग वगैरह मैंने मेंशन की गई है। ये कुछ इस पर शाइन वगैरह मेंशन किया गया है, वर्किंग कंडीशन की पूरी जो गारंटी आती है उसके लिए शाइन वगैरह भी करके पूरा सब कुछ दिया गया है। ओके, तो अभी हम यहाँ पर इस पार्ट को लगा करके चेक करने वाले हैं किस तरीके से क्या प्रॉब्लम है इस पार्ट के अंदर। तो अभी खोल करके हटाएंगे पहले, इससे पहले ये नट, सभी ये नटों को हटा देना हमें। ये जितने भी बोल्ट वगैरह इसमें लगे हुए हैं इन सभी बोल्टों को खोल देते हैं। तो ये सभी पाइपों को हटा करके चेक करेंगे और ये जो ख़राब पार्ट है इसको अलग करेंगे। तो ये था इसका पुराना पार्ट जो कि अभी हम इसमें रिप्लेस करने वाले हैं। तो ये सभी पाइपों के नट हमने खोल दिए जो कि ऑलरेडी इसमें लगे हुए आते हैं, डस्ट वगैरह ना जाए इसके लिए। या आप इसको बना करके टूल भी चेक कर सकते हैं। तो ये नया पार्ट अभी हम इसके अंदर फिटिंग करेंगे। इसको पकड़ते हैं इस तरीके से कवर को। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो पाइप लगाना होता है वो आपको लगाना होता है यहाँ पर पी।
तो बेसिकली यहाँ पर जो मेंशन करके दिया है ये हम आपको अभी समझा देते हैं। तो सबसे पहला जो पाइप है वो है पी, यानी कि प्रेशर का पाइप है, जो कि कंप्रेसर से डायरेक्टली सीधे इस वाल्व ब्लॉक में आता है। उसके बाद है रिजर्वायर का। रिजर्वायर बेसिकली ये जो आप टैंक देख रहे हैं इस सिल्वर कलर का, ये एक इसका रिजर्वायर है, यानी कि इसमें एयर जो है वो स्टोर रहती है। जब भी आप कार को बंद कर देते हैं, स्टार्ट रखते हैं, तो सबसे ज़्यादा जब चारों टायरों में एयर फिलिंग होने के बाद जो स्टोर होती है वो होती है रिजर्वायर में। उसके बाद में यहाँ पर आप एफ आर देख सकते हैं, जो कि ग्रीन कलर का पाइप है, यानी कि front right and front right का। और रेड कलर का जो पाइप है वो है एफ एल, यानी कि फ्रंट लेफ्ट एंड। फिर है ब्लू कलर का जो कि है आर आर, यानी कि रियर राइट, और फिर है आर एल, यानी कि रियर लेफ्ट। ओके, तो ये चारों पाइप है, चारों टायरों की इसमें लोकेशन मेंशन करके दी है, कौन सा पाइप आपको किस तरीके से लगाना है। तो सबसे पहले आपको ट्वेल्व एम एम के जो पाइप है, यानी कि सबसे पहले आपको पी वाला पाइप लगाना है, प्रेशर वाला, तो इस पाइप को लगाएंगे जो। तो सबसे पहले हमें ये प्रेशर वाला जो पाइप है इसको लगा देना है, और कार को अभी हम स्टार्ट करेंगे एक बार करके गाड़ी स्टार्ट होगा। तो ये सबसे पहले हमें ये पाइप को टाइट कर देना है अच्छे से। तो अभी हम सबसे पहले ये प्रेशर वाला जो पाइप है इसको अच्छे से हमें मिला देना है। तो अभी नॉर्मली हमने इसको इस तरीके से लगा दिया। तो अभी आपको सबसे पहले चेक करना है हवा जो है वो कौन से वाले पाइप में आ रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चेक कर पा रहे हैं, जैसे कि रियर लेफ्ट और रियर राइट में, ये दोनों साइड में यहाँ पर हवा जो है वो पास हो रही है। तो इन दोनों का पहले पाइप लगा देते हैं अच्छे तरीके से, जो कि है ब्लू कलर और ब्लैक कलर का। तो यहाँ पर हम पहले पाइप लगाएंगे ब्लैक और ब्लू, जो कि आपको इस जगह पर लगाना होता है, ठीक है। तो अभी हमने ये दो पाइप लगा दिए हैं। अब आपको हम एक बार हाइट चेक कराते हैं कार की हेड साइड में। तो ये देखिए कार जो है स्लोली स्लोली ऊपर जा रही है, उधर से आ रही है, हैं हैं तो ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो कार है वो ऊपर की साइड उठ रही है। ओके, अभी हमें क्या करना है, तो जिस साइड से जो एयर आ चुकी है उस वाले पाइप को लगाएंगे। तो अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे कौन से वाले पाइप में जो एयर है वो आ चुकी है। तो ये देखिए राइट फ्रंट लेफ्ट और फ्रंट राइट दोनों में एयर आ चुकी है। तो अभी हम दोनों पाइपों को लगा देते हैं, यानी कि रेड तो ये देखिए हम भी हमने जो रेड कलर का पाइप है वो लगा दिया है और अभी ग्रीन वाला पाइप अभी हमने नहीं लगाया है, इसको भी हम लगाएंगे लास्ट में। तो चेक करते हैं यहाँ राइट साइड से जो गाड़ी उठी हुई थी, ये आप इसकी हाइट देख सकते हैं, जो धीरे धीरे कार है वो ऊपर की साइड रेज हो रही है। और लेफ्ट साइड से एक बार चेक करते हैं तो यहाँ लेफ्ट साइड से भी आप चेक कर सकते हैं कार जो है धीरे धीरे रेज हो रही है। ओके, तो अभी हमने इसका जो एक पाइप है वो खोला हुआ है जो कि है ग्रीन कलर का, तो इस पाइप को भी अभी हम लगाएंगे। तो उससे पहले देखते हैं कार को स्टार्ट रहने देते हैं थोड़ी देर के लिए और कार के अंदर चेक करते हैं कोई माल फंक्शन इंडिकेशन लैंप वगैरह। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लाइट है वो एयर सिस्टम सस्पेंशन फॉल्टी दिखा रहा है। ओके, मैक्सिमम ड्राइव दिखा रहा है, ये साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आपको ऊपर कार नहीं ड्राइव करनी है। तो एक बार हम कार को बंद करते हैं तो फिर से इंजन को रीस्टार्ट करेंगे। इंजन को अभी हमने दोबारा से रीस्टार्ट कर दिया है और यहाँ पर जो रेज का ऑप्शन था और लोअर का ऑप्शन था, ये आप देख सकते हैं आप बिल्कुल हाईलाइट हो चुका है। पहले जो था एकदम ब्लैंक था और अभी फिर से एयर को चेक करेंगे तो ये देखिए इस वाले पॉइंट पे भी जो एयर है वो आ चुकी है। तो अभी हम इस वाले पाइप को भी लगा देते हैं। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, सभी पाइप को एक ही बार में सभी को टाइट कर देना है अच्छे से और इस पर आपको ज़्यादा टॉर्क यूज नहीं करना है। मैक्सिमम आपको फाइव एन एम का ही टॉर्क लगाना है, इससे ऊपर आपको टॉर्क इसमें यूज नहीं करना है। बस लाइट वेट से ही आपको ये हल्के से ही इशारे से ही इसको टाइट करना है। तो अभी यहाँ पर हम हमने जो एक पाइप नहीं लगाया वो है रिजर्वायर का, तो इस पाइप को भी अभी हम इस जगह पर लगाएंगे। लेकिन बेसिकली जब रिजर्वायर में एयर जब ही जाएगी, जब जो चारों टायरों की यानी कि जो एयर शॉक अब्जॉर्बर हैं वो जब फुल हो जाएंगे, उसके बाद जो एयर कंप्रेसर चालू रहेगा, उसके बाद जो एयर आएगी वो सीधी हवा होगी स्टोर्ड इस एयर रिजर्वायर में। तो अभी इस कार को स्टार्ट रहने देते हैं समथिंग बीस मिनट के लिए और उसके बाद टेस्ट करेंगे एयर रिजर्वायर में प्रेशर आया है या नहीं। अगर नहीं भी आता तो आप उसको लगा सकते हैं, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ओके, तो अभी वेट करते हैं थोड़ा पंद्रह से बीस मिनट का। और कार की जो हाइट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पीछे का जो रियर राइट है वो एकदम फिलिंग हो चुका है। आगे से जो फ्रंट राइट है ये देखिए यहाँ भी सॉकर बिल्कुल फिलिंग हो चुका है एयर से। अब बात करते हैं लेफ्ट साइड की, तो ये देखिए लेफ्ट साइड जो प्रॉब्लम थी ये भी बिल्कुल एकदम फिलिंग हो चुका है। अब बात करते हैं रियर लेफ्ट की, तो यहाँ पर भी जो एयर है वो फिलिंग हो चुकी है। तो मेनली जो पहले प्रॉब्लम थी वो थी लेफ्ट साइड बिल्कुल कार डाउन थी और राइट साइड बिल्कुल एकदम अच्छे तरीके से कार की जो बॉडी थी वो रेज हो रही थी। और सामने से जो प्रॉब्लम आ रही थी आपको देखने में, कार लेफ्ट साइड से नीचे डाउन थी और राइट साइड से उठा हुआ था, इस तरीके की प्रॉब्लम थी। अब बिल्कुल आप देख सकते हैं लेवल से है बिल्कुल कार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, आई हवा नहीं आई
अभी नहीं आई।
तो यहाँ पर अभी हम थोड़ा सा और वेट करेंगे पंद्रह से बीस मिनट का, तो उसके बाद ही हम ये रिजर्वायर का जो पाइप है इसको लगाएंगे। या अगर नहीं भी एयर आती तो आप इस पाइप को लगा भी सकते हैं, क्योंकि कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि कार जब कंप्रेसर रन होता है तो कभी कभी कंप्रेसर ओवर हीट होता है, तो उसकी वजह से भी थोड़ी देर बाद ही वो कंप्रेसर चलता है जब आप कार को रोड पर लेके जाते हैं। ओके, तो फाइनली अभी हमने सभी बोल्टों को टाइट कर दिया है। उसके बाद फिटिंग करते हैं इसके वाल्व ब्लॉक को इस जगह पर। तो मेनली जो इस कार में प्रॉब्लम थी वो ना ही किसी शॉक एब्जॉर्बर की थी, ना ही कोई पाइप की थी। मेन जो प्रॉब्लम थी वो थी इस वाल्व ब्लॉक की, और इस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट कर रहे हैं। ओके, तो बिल्कुल एकदम लेफ्ट साइड भी आप देख सकते हैं हाइट जो है एकदम रेज हो चुकी है। बॉडी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी आ चुका है। इसकी जो फिटिंग थी पूरी कंप्लीट कर दी है। तो अभी हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं जो मेनली जो प्रॉब्लम थी वो आप देख सकते हैं वाल्व ब्लॉक की थी। कार बिल्कुल एकदम परफेक्टली उठ चुकी है, ये देखिए। ओके, जो स्पेस था बिल्कुल आ चुका है। ग्राउंड क्लियरेंस भी आप देख सकते हैं काफ़ी आ चुका है, जो कि पहले बिल्कुल लो था और अब बिल्कुल एकदम कार परफेक्टली काम कर रही है और कैसे भी कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कार के अंदर। ओके, तो अभी करते हैं इसकी बाकी की फिटिंग और लेते हैं इस कार की एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हमने कार को स्टार्ट किया हुआ है और अभी मैं आया हुआ हूँ हाईवे के पास और यहाँ पर अभी मैं लेने वाला हूँ इस कार की टेस्ट ड्राइव। तो बेसिकली अभी मैंने कार को फुल रेज किया हुआ है। तो इसको रेज करने के लिए आपको प्रेस कार बटन करना होता है। उसके बाद में आपको यहाँ साइड में जो इसका जो वॉल्यूम रॉकर है तो इस स्क्रॉल के साइड में आपको यहाँ पर ये चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो ये ऊपर वाला बटन आपको इसको की को प्रेस करना है। तो अगर आप इसको एक बार प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं एरो जो है वो नीचे की साइड डाउन कर रहे हैं कार को, तो कार जो है नीचे लोअर साइड हो रही है। अगर आप इसको दोबारा से प्रेस करते हैं एक बार तो कार आप देख सकते हैं आप ऊपर की साइड रेज हो रही है। ओके, तो अभी हम लेने वाले हैं इस कार की टेस्ट ड्राइव, यानी कि चेक करने वाले हैं कार में कैसी भी कहीं कोई माल फंक्शन इंडिकेशन लैम्प वगैरह एयर सस्पेंशन से तो नहीं आ रही, क्योंकि बेसिकली अभी मैं आपको दिखा देता हूँ बल्ब का आ रहा है जो कि राइट साइड की ब्रेक लाइट है उसका बल्ब यानी कि जो एल ई डी है वो ख़राब हो चुकी है, इसकी पीछे की टेल लाइट, तो उसको पूरी लाइट हम इसमें रिप्लेस करेंगे। कि प्रेजेंट में जो ये वीडियो है ये है एयर सस्पेंशन के लिए। तो ये अभी हम आपको ऑटोमेटिक पे चेक करा रहे हैं, तो बिल्कुल कम्प्लीटली कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इस कार के अंदर, वो सारी चीज़ें आपको दिखा रहे हैं टेस्ट ड्राइव लेकर के। तो अभी हाईवे पे जाके चेक करते हैं इस कार को, थोड़ा सा भगा करके, चला करके, गड्ढों में चला करके, ख़राब रोड पे, हर तरीके से। तो बेसिकली होता क्या है एयर सस्पेंशन में ज़्यादातर टेक्नीशियन लोग होते हैं वो थोड़ा सा घबरा जाते हैं किस तरीके से क्या प्रॉब्लम रह सकती है या क्या पार्ट की रह सकती है। तो एयर सस्पेंशन में घबराने वाली कोई बात नहीं है। नॉर्मली जो प्रॉब्लम आती है आपको, आप कार को डायग्नोस करो, मेनली बस यही है कि हाँ जो फॉल्ट कोड आता है वो फॉल्ट कोड आखिरकार किस लोकेशन का है ये आपको ट्रेस करना पड़ेगा, उसको आपको अच्छे तरह से ट्रेस करना है, ये फॉल्ट कोड इस जगह का है, तभी आप उस चीज़ को क्लियरली चेंज कर सकते हैं। क्योंकि इन कार के जो पार्ट्स होते हैं वो काफ़ी एक तरीके से मैं कहूँ तो बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं, बहुत ही ज़्यादा महंगे होते हैं।
तो वो सभी पार्ट जब आपको रिप्लेस करने हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए ये फॉल्ट कोड यहीं का है, क्योंकि अगर आप गलत डिसीजन ले लेते हैं, यानी कि फॉल्ट कोड किसी दूसरी दूसरी लोकेशन का है और आप कार में उस पार्ट को चेंज कर देते हैं और फिर भी कार ठीक नहीं होती, तो वो आपके लिए ज़्यादा एक तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है और कस्टमर के लिए भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा बड़ी हो सकती है, क्योंकि आप उसमें एक तरीके से मैं कहूँ तो आप बार बार पैसे लगाते जाएंगे और कार रिपेयर नहीं हो पाएगी। तो मेनली जो होता है इसको प्रॉब्लम को अच्छे तरीके से फाइंड करना वो बहुत ज़रूरी होता है। ओके, थोड़ा सा समय ज़रूर लगता है, लेकिन आप प्रॉपरली एक एक छोटे छोटे स्टेप भी ज़रूर चेक कीजिए, जैसे कि एयर की लीकेज है, अगर एयर लीकेज होगी तो भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि मैंने देखा है ज़्यादातर एयर सस्पेंशन के शॉक एब्जॉर्बर होते हैं वो चेंज हो जाते हैं कार के अंदर, और कार में जो प्रॉब्लम होती है वो फिर भी वहीं की वहीं रहती है। तो वो प्रॉब्लम निकलती है छोटे छोटे पाइपों की, यानी कि पाइप से एयर लीकेज हो रही है या कहीं से एयर लीकेज हो रही है, तो उसको आपको अच्छे से चेक करना होता है। ओके, तो ये देखिए अभी हम कार को फ्लाई ओवर के ऊपर भी चला करके चेक कर रहे हैं। अभी तक कोई भी वार्निंग लाइट नहीं है, जो कि पहले लाइट आ रही थी एयर सस्पेंशन की तरफ से। मैक्सिमम साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने के लिए कार में मैसेज भी आ रहा था, वो सारे मैसेज वगैरह सब कुछ हमने स्कैन टूल से क्लियर करके हटा दिए हैं। अगर आप इसमें फ्रंट सस्पेंशन के बलून वगैरह चेंज करते हैं या शॉक एब्जॉर्बर चेंज करते हैं तो कुछ इसमें एक दो कोडिंग वगैरह होती हैं, जो कि एक तरीके से मैं कहूँ तो हाइट एडजस्टमेंट के लिए आपको बेसिक सेटिंग वगैरह होती है, सारी चीज़ें करनी होती हैं। क्योंकि अगर आप वो सारे कैलिब्रेशन नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पर येलो कलर का जो एयर सस्पेंशन लाइट है वो शो होता रहेगा, और रेड कलर का लाइट जब भी शो होता है जब कोई सिस्टम में फॉल्ट होता है। ये आप समझ सकते हैं कि एक तरीके से अगर उसका मॉड्यूल ख़राब हो जाता है या फिर जो एयर कंप्रेसर होता है वो ख़राब हो जाता है, अगर वो एयर कंप्रेसर एयर जनरेट नहीं करेगा तो यहाँ पर रेड कलर की जो लाइट है वो शो करेगा। या फिर अगर आपकी कार की लोअर यानी कि जो हाइट है वो बिल्कुल ही लोअर हो जाएगी तो वो एक तरीके से फॉल्ट को शो करेगा। तो अभी एक बार थोड़ा सा हाई स्पीड पे भी चला के चेक करेंगे कार को। तो अभी हमें इसको डी मोड पे और सस्पेंशन मोड मैंने ऑटो पे सिलेक्ट किया हुआ है, ऑटो पे है इस समय सस्पेंशन, आप देख सकते हैं इस जगह पर अस्सी, नब्बे और ये मैंने हंड्रेड क्रॉस कर दी है। तो कार में कैसी भी कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, एकदम ओके, और ना ही कोई वार्निंग लाइट है, ये आप देख सकते हैं इस जगह पर। ओनली रियर ब्रेक लाइट है वो फेलियर है, वो ख़राब हो चुकी है, तो वो लाइट हम यहाँ पर चेंज करेंगे, लेकिन अभी वो लाइट हम इसमें चेंज नहीं करने वाले इस वीडियो में, उसके लिए हम अलग से एक स्पेशल वीडियो आपको पोस्ट करेंगे। तो ये कार है बेसिकली Audi ए सिक्स और Audi Q seven के लिए हमने इस पार्ट के लिए जो वीडियो जो प्रॉब्लम आती है वो उसके लिए भी हमने एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है, ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मैंने उस वीडियो का लिंक भी दिया हुआ है, वो वीडियो भी जाके आप देख सकते हैं किस तरीके से क्या प्रॉब्लम थी इसके कंट्रोल मॉड्यूल में।
ओके, तो अभी ऑटो पे हमने चला के देखा कार को, एकदम परफेक्ट चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। साठ से ऊपर ही है स्पीड, जो कि पहले मैसेज शो कर रहा था साठ से ऊपर स्पीड पे गाड़ी को नहीं ड्राइव करना है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। अभी एक बार और हम कार को टेस्ट करने वाले हैं। यहाँ पर अभी हम चेक करेंगे इसमें फुली लोडेड यानी कि जो पैसेंजर कैपेसिटी है उस कैपेसिटी पे। तो अभी आप यहाँ फ्रंट साइड से जो इसकी हाइट है वो आप देख सकते हैं, व्हीकल बिल्कुल रेज है, और जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी आप इस जगह से देख सकते हैं, बिल्कुल प्रॉपर ओके है। और रियर साइड से भी आप इसकी जो हाइट है वो देख सकते हैं, बिल्कुल प्रॉपर आ चुकी है। ओके, तो अभी लेते हैं एक बार इस कार की और छोटी सी टेस्ट ड्राइव।
तो आज का जो वीडियो था वो था Audi A six के लिए। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। Okay, bye bye, take care.